Plastic pipe. उद्देश्य। इस कक्षा में आप Plastic Pipes के बारे में सीखेंगे। क्या आप Plastic Pipe के बारे में कुछ और जानना चाहेंगे? चलिए देखते हैं। Plastic Pipes. जल आपूर्ति तथा मल व्ययन संस्थानों के क्षेत्र में प्लास्टिक के पाइपों का अपना ही महत्वपूर्ण स्थान है। पीवीसी पाइपों के निर्माण की प्रक्रिया मूलतः एक्सट्रूशन तकनीक है। Plastic Pipe हल्की है और प्रयोग करने में और लगाने में आसान है। उनकी भीतरी सतह चिकनी है और प्रवाह के लिए कम से कम प्रतिरोध प्रदान करती है। वे संरक्षण प्रतिरोधी भी हैं। Unplasticised polyvinyl chloride UPVC pipes. यह पाइपें सख्त होती हैं। वे बड़े पैमाने पर पीवीसी पाइप के रूप में इस्तेमाल की जाती हैं। IS चार हज़ार नौ सौ पचासी इन पाइपों के लिए गुणवत्ता और प्रमाणिक निर्धारित करता है। इन पाइपों में चूड़ियाँ नहीं होती और गर्म पानी के अनुप्रयोगों के लिए उपयुक्त नहीं है। यूपीवीसी पाइपों में निम्नलिखित प्रकार से जोड़ लगाए जाते हैं। सॉल्वेंट सीमेंट जोड़, सबसे आम। फ्लैंज्ड जोड़, वाल्व जैसी फिटिंग को जोड़ने के लिए। गैस्केट जोड़, यूपीवीसी पाइपों का व्यवहारिक दबाव के आधार पर इस प्रकार वर्गीकरण किया गया है। प्रथम श्रेणी 2.5 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। द्वितीय श्रेणी 4 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। तृतीय श्रेणी 6 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। चतुर्थ श्रेणी 10 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम क्लोरिनेटेड पॉलीविनाइल क्लोराइड पाइपों की चर्चा करेंगे। सीपीवीसी पीवीसी का एक रासायनिक संशोधन है। मजबूती व कठोरता में यह पीवीसी पाइपों से काफ़ी मिलता-जुलता है। सीपीवीसी में अतिरिक्त क्लोरीन इसे 90 डिग्री तक के भी गर्म पानी के अनुप्रयोगों के लिए उपयोगी बनाता है।
सीपीवीसी पाइप का प्रयोग मुख्यतः घरेलू गर्म और ठंडे पानी और औद्योगिक अनुप्रयोगों में पाइपिंग के लिए किया जाता है, क्योंकि यह उच्च तापमान सहन कर सकता है तथा इसमें रासायनिक प्रतिरोध क्षमता भी है। फिलहाल सीपीवीसी पाइप के लिए कोई भी विशेष भारतीय मानक नियत नहीं है। वे अनुसूची क्रमांक 40 और अनुसूची क्रमांक 80 के अंतर्गत आते हैं तथा एस डी आर ग्यारह में और एस डी आर तेरह दशमलव पाँच में भी। अनुसूची 80 सीपीवीसी पाइप उच्च दबाव अनुप्रयोगों के लिए है। एस डी आर ग्यारह के पाइपों की भित्तिका एस डी आर तेरह दशमलव पाँच के पाइपों से मोटी होती है। सीपीवीसी पाइपों को सॉल्वेंट सीमेंट जोड़ द्वारा जोड़ा जाता है, जो कि विशिष्ट रूप से सीपीवीसी पाइप के लिए प्रयोग किए जाते हैं। कम घनत्व पॉलीथिलीन पाइप एलडीपीई IS तीन हज़ार छिहत्तर एलडीपीई पाइप के लिए निर्धारित स्तर है। ये पाइपें पेय पानी की आपूर्ति के लिए हैं। एलडीपीई पाइपों के निर्माण में एक्सट्रूशन प्रक्रिया में कार्बन ब्लैक और उपयुक्त एंटीऑक्सीडेंट व पॉलीथिलीन रेजिन को मिलाया जाता है ताकि पाइप पर सूर्य की किरणों का दुष्प्रभाव न पड़े। ये पाइप दबाव के निम्नलिखित वर्गीकरण के अंतर्गत आते हैं। प्रथम श्रेणी दो किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। द्वितीय श्रेणी दो दशमलव पाँच किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। तृतीय श्रेणी चार किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। चतुर्थ श्रेणी छः किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। पांचवें श्रेणी दस किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। ये पाइप कॉइल या सीधे पाँच मीटर से बीस मीटर तक की लंबाई में उपलब्ध हैं। एलडीपीई पाइपों को निम्न प्रकार से जोड़ा जा सकता है। Thermal joint, coupler joint, push fit coupler joint. High density polyethylene pipe HDPE. HDPE pipe IS चार हज़ार नौ सौ चौरासी के अंतर्गत मान्य है।
ये पाइप पीने योग्य पानी की आपूर्ति प्रणाली, सीवरेज सिस्टम और औद्योगिक प्रवाह प्रणाली के लिए इस्तेमाल की जाती है। एचडीपीई पाइपों के निर्माण में कार्बन ब्लैक के स्थान पर कलरिंग पिगमेंट्स, ओपेसिफायर व हीट स्टेबलाइजर मिलाए जाते हैं। एचडीपीई पाइपों को इनका भी वर्गीकरण तथा दबाव दरें एलडीपीई पाइपों के समरूप हैं। एचडीपीई पाइपों को प्रायः थर्मल जॉइंट द्वारा जोड़ा जाता है, किंतु कपलर जॉइंट का भी प्रयोग किया जाता है। एचडीपीई पाइपें आदर्श रूप से पानी के भीतर पाइपिंग कार्यों के लिए अनुकूल हैं। यूपीवीसी, एलडीपीई और एचडीपीई पाइपें उनकी बाहरी व्यास के आधार पर डिज़ाइन की गई हैं। Polypropylene copolymer random pipe. PPR पाइपें गुणों में के एक समान हैं। वे अधिक तापमान प्रतिरोधी, हल्के और कुछ कठोर हैं, लेकिन वे कम कठिन हैं। ये पाइपें गर्म पानी के अनुप्रयोगों के लिए बेहतर समझे जाते हैं। पीपीआर पाइप्स ऊष्मीय संयोजन और विद्युत संयोजन जैसी प्रक्रियाओं द्वारा जोड़ी जाती हैं। ये पाइपें तीन मीटर से छः मीटर के स्तर की लंबाई में निर्मित होती हैं। पीपीआर पाइपें धातु पाइपों की तुलना में कम ऊष्मीय चालकता है, तो इंसुलेशन की मोटाई गर्म पानी पाइपिंग के मामले में बहुत कम की जा सकती है। इन पाइपों का दबाव दरों के आधार पर निम्न प्रकार से वर्गीकरण किया गया है। एस डी आर ग्यारह अथवा पी एन दस, एस डी आर सात दशमलव चार अथवा पी एन सोलह, एस डी आर छः अथवा पी एन बीस। पी पी आर फिटिंग के सादे छोर होते हैं तथा पीतल के धागे के साथ उपलब्ध हैं। इन पाइपों को बाहरी व्यास के आधार पर नामित किया जाता है। Polyethylene cross linked pipe, PEX pipe. PEX pipe मूलतः पॉलीथिलीन पाइप ही होते हैं, जिनके निर्माण की प्रक्रिया में क्रॉस लिंकिंग पदार्थों को डाला जाता है। व्यापक तापमान पर पीईएक्स पाइप पीई पाइपों से बढ़कर मजबूत नहीं होते, किंतु तापमान में वृद्धि होने से प्रभावित नहीं होते। महंगे होने के कारण पीईएक्स पाइप भारत में इतने लोकप्रिय नहीं हैं।
इमारतों के अंदर गर्म तथा ठंडे पानी के लिए विदेशों में इनका प्रयोग होता है। ये कॉइल में उपलब्ध हैं। कभी-कभी इन पाइपों में सुरक्षा कवच रहता है। अब ये पाइप 15 से 25 मिलीमीटर जैसे छोटे नापों में उपलब्ध हैं। अतः शौचालयों तथा स्नानगृहों में भी इनका उपयोग हो सकता है। ये पाइप रोल में या सीधी लंबाई में भी उपलब्ध हैं। पीईएक्स पाइपों में क्रिम्प अथवा पुश फिट जोड़ लगाए जाते हैं। Acrylonitrile butadiene styrene ABS pipe नाम से न डरें। एबीएस पाइप अपेक्षाकृत लचीला होता है और इसमें आघात सहने की क्षमता अधिक होती है। 40 से 60 डिग्री के तापमान तक इन पाइपों की कार्यक्षमता अच्छी रहती है। तीन मीटर तक की लंबाई में ये पाइप उपलब्ध हैं। पी एन बारह से पी एन पंद्रह तक और 15 मिलीमीटर से 200 मिलीमीटर के व्यास तक उपलब्ध हैं। इनको सॉल्वेंट सीमेंट विधि द्वारा A B S solvent cement का प्रयोग करते हुए जोड़ा जाता है। सारांश। अब आप विभिन्न प्रकार के प्लास्टिक के पाइपों की परीक्षण दबाव के आधार पर उनके वर्गीकरण, उनके जोड़ने की विधि तथा उपयोगों की जानकारी प्राप्त कर चुके हैं। आशा है अब आप प्लास्टिक के पाइपों के लाभों से परिचित हो गए होंगे। धन्यवाद।